मैं एक चराग हूँ, मुझे रखो सम्हाल कर मैं एक चराग हूँ, मुझे रखो सम्हाल कर होने लगेंग शाम तो मैं काम आऊँगा अची तरह से यह सर एक शेर है कुछ ऐसास है आपके हवाले करता हूँ कि विरासत बाट ली जाए महबबत से तो अच्छा है विरासत बाट ली जाए, महबबत से तो अच्छा है यह वरना एसी दीमक है जो रिष्टे चाड़ जाती है अरी गजल का मतला है कि खुद ही पहुचूंगा मैं कष्टी को किनारा लेकर खुद ही पहुचूंगा मैं कष्टी को किनारा लेकर उठते तूफान से मौजो का सहारा लेकर एन मुम्किन है के मैं डूब ही जाओं लेकिन एन मुम्किन है के मैं डूब ही जाओं लेकिन फिर से अब्रूँगा वही अजम दुबारा लेकर और शिर देखिए कि वक्त बदला तो बदलने लगे उसके तेवर जिसने पहना तक अभी मेरा उतारा लेकर जिर जओ पर ये सितारे शब ही ये शम सकमर आश्मा पर ये सितारे सभी ये शम सकमर सारे रोषण हुए है नूर तुम्हारा लेकर मतलब और एक शेर है कि अपनी पहचान बनाने में जरा वक्त लगा, मेटा लहजा वो महबत वो मरौवत इखलास, मेटा लहजा वो महबत वो मरौवत इखलास, खुद को इनसान बनाने में जरा वक्त लगा, और एक गजल है, कि वो महबत में गिरफतार हो भी सकता है, आदमी है तो गुनागार हो भी सकता है, महबत में गिरफतार हो भी सकता है, आदमी है तो गुनागार हो भी सकता है, और वक्त के साथ बदलते हुए देखा है उसे, आज दुश्मन है तो कल्यार हो भी सकता है, और वक्त के साथ बदलते हुए देखा है उसे, आज दुश्मन है तो कल्यार हो भी सकता है, और आखरी शेर इस गजल का, के हाकिमे वक्त की जो मैंने शिकायत की है, हाकिमे वक्त की जो मैंने शिकायत की है, अब मुखालिफ मेरा अखबार हो भी सकता है, जी बहुत शुक्राइब है।